Class 5 Subject Social Science. Lesson 20 natural disasters. प्राकृतिक आपदाएँ। प्राकृतिक आपदाओं को प्राकृतिक घटनाओं के रूप में परिभाषित किया जा सकता है जो जीवन और संपत्ति की भारी क्षति का कारण बनती हैं। भूकंप, सुनामी, ज्वालामुखी विस्फोट, बाढ़, सूखा, चक्रवात आदि प्राकृतिक आपदाओं के कुछ उदाहरण हैं। वे कहीं भी और कभी भी घटित हो सकते हैं। भूकंप अर्थक्वेक। भूकंप पृथ्वी के भीतर एक अचानक और कभी-कभी हिंसक हलचल है, जिसके बाद सिलसिलेवार झटके या ज़मीन हिलती है। अत्यधिक तीव्रता वाले भूकंप जान माल को भारी नुकसान पहुंचाते हैं। जापान, नेपाल आदि जैसे कुछ देश हैं जहां दुनिया में सबसे ज़्यादा भूकंप आते हैं। पृथ्वी की सतह पर अनेक आपस में जुड़ी हुई प्लेटें हैं जिन पर महाद्वीप और महासागर टिके हुए हैं। इन विशाल प्लेटों को टेक्टोनिक प्लेट्स कहा जाता है। इन प्लेटों के नीचे पिघले पदार्थ की एक परत होती है जिसे मैग्मा कहते हैं। जब ये प्लेटें मैग्मा पर धीरे धीरे घूमती हैं तो वे एक दूसरे से रगड़ती हैं और एक बड़ी ऊर्जा निकलती है जो पृथ्वी को हिंसक रूप से हिलाने का कारण बनती है। पृथ्वी के इस कंपन को भूकंप अर्थक्वेक कहा जाता है। पृथ्वी की सतह के नीचे का वह स्थान, जिस पर टेक्टोनिक प्लेटें एक दूसरे से रगड़ती हैं, भूकंप का focus focus of the earthquake कहलाता है। पृथ्वी की सतह के फोकस के ठीक ऊपर के बिंदु को उपरिकेंद्र एपिसेंटर कहा जाता है। ये वह क्षेत्र है जहां भूकंप सबसे तीव्र होता है और भूकंप में सबसे अधिक नुकसान इसी क्षेत्र में होता है। सावधानियाँ प्रिकॉशंस। भूकंप के बारे में सबसे बुरी बात यह है कि यह अप्रत्याशित होता है। इसका पता हमें भूकंप के झटकों और हिलती इमारतों व चीज़ों से चलता है। बड़े भूकंप में इमारतें गिर जाती हैं, बिजली के खंभे उखड़ जाते हैं, पाइपलाइन फट जाती है और आग लग सकती है। भूकंप के दौरान हम घर के अंदर फंस जाते हैं, हमें गिराने, ढकने और पकड़ने के नियमों का पालन करना चाहिए, यानी ज़मीन पर लेट जाना चाहिए, ढक देना चाहिए। अपने शरीर को किसी मजबूत फर्नीचर जैसे बिस्तर या मेज के नीचे रखें और किसी स्थिर चीज़ को कसकर पकड़ें ताकि आप फेंके न जाएं। खिड़कियों और भारी वस्तुओं से दूर रहें। बिजली के तारों को न छुएं। अगर आप बाहर हैं। भूकंप की तीव्रता रिक्टर स्केल पर मापी जाती है। इसका आविष्कार लेस रिक्टर ने 1935 में किया था। ये पैमाना शून्य से नौ तक होता है। भूकंप की तीव्रता को रिकॉर्ड करने के लिए इस्तेमाल किया जाने वाला उपकरण सिस्मोग्राफ कहलाता है। छह या लव तीव्रता वाला भूकंप अत्यधिक विनाशकारी होता है। हाल ही में 25 अप्रैल 2015 को नेपाल और इसके आसपास के क्षेत्र में 7.8 तीव्रता का भूकंप आया, जिससे जान माल की भारी क्षति हुई। फिर 17 दिन बाद 12 मई 2015 को 7.3 तीव्रता के दूसरे बड़े भूकंप ने देश को जोरदार तरीके से हिलाकर रख दिया। सुनामी। सुनामी समुद्र के नीचे भूकंप या ज्वालामुखी विस्फोट के कारण उठने वाली एक लंबी, ऊंची समुद्री लहर है जो जमीन पर पहुंचने पर जीवन और संपत्ति को भारी नुकसान पहुंचा सकती है।
जब सुनामी आती है तो पानी तीव्र गति से बहता है और तटीय क्षेत्रों में तबाही मचाता है। सुनामी को गहरे पानी में स्पष्ट रूप से नहीं देखा जा सकता है, लेकिन यह अपनी ऊर्जा खोए बिना हजारों किलोमीटर तक चलती है। जब यह जमीन के पास पहुँचता है तो सतह से 10 से 15 मीटर की ऊंचाई तक पहुंचकर पानी की एक दीवार बना लेता है। जब ये लहरें किसी तट से टकराती हैं तो भारी विनाश लाती हैं। सावधानियाँ प्रिकॉशंस। सुनामी आने से पहले थोड़ी चेतावनी देती है। यदि सुनामी की चेतावनी जारी की गई है तो तुरंत जगह छोड़ दें और ऊँचे स्थानों पर शरण लें। अपने साथ एक आपातकालीन किट तैयार रखें। सभी बिजली के उपकरण बंद कर दें। ज्वालामुखी का विस्फोट वॉल्केनिक इरप्शन। ज्वालामुखी पृथ्वी की सतह पर एक छेद है। पृथ्वी के आंतरिक भाग में मैग्मा है। कुछ स्थानों पर मैग्मा पृथ्वी की परत के माध्यम से एक रास्ता खोज लेता है और बलपूर्वक बाहर आ जाता है। इसे ज्वालामुखी विस्फोट कहते हैं। ज्वालामुखी से निकलने वाले मैग्मा को लावा कहते हैं। लावा चट्टानों, भाप और गैसों के कणों के साथ आ सकता है। बहता हुआ लावा बहुत गर्म होता है और अपने रास्ते में आने वाली हर चीज़ को नष्ट कर देता है। सावधानियाँ प्रिकॉशंस। ज्वालामुखी विस्फोट का पूर्वानुमान लगाया जा सकता है। जहाँ भी ज्वालामुखी विस्फोट की आशंका हो, उस जगह को तुरंत खाली कर दें और किसी सुरक्षित स्थान पर शरण लें। अधिकारियों द्वारा दिए गए निकासी निर्देशों का पालन करें। बाढ़ फ्लड। आमतौर पर सूखे क्षेत्र में अपनी सामान्य सीमा से अधिक मात्रा में पानी का प्रवाह बाढ़ कहलाता है। बाढ़ आमतौर पर तब आती है जब भारी बारिश होती है। नदियाँ अपने किनारों पर बहने लगती हैं और पानी ज़मीन पर फैल जाता है। बाढ़ तब भी आती है जब कोई बाँध टूट जाता है या ग्लेशियर पिघल जाता है। भारत के विभिन्न हिस्सों में बाढ़ आना आम बात है और इससे जान माल का भारी नुकसान होता है। जलभराव से फसलें नष्ट हो जाती हैं। बाढ़ के दौरान और उसके बाद पीने के पानी और पीने के पानी की भारी कमी होती है। पीने के पानी के दूषित होने के कारण हैजा, मलेरिया, डेंगू, पीलिया और गैस्ट्रोएंटेराइटिस जैसी कई जलजनित बीमारियाँ पूरे क्षेत्र में फैल गईं। सावधानियाँ। यदि आप ऐसे क्षेत्र में रहते हैं जहाँ बाढ़ का खतरा है, तो बाढ़ की चेतावनी नियमित रूप से सुनें और झटके के खतरे को कम करने के लिए घर में सभी बिजली के उपकरणों को बंद कर दें। उस स्थान को छोड़ दें और सुरक्षित पेयजल, भोजन, टाचा लंबी छड़ी और प्राथमिक चिकित्सा किट जैसी आवश्यक चीज़ों के साथ ऊँचे स्थानों पर जाएँ। सूखा ड्रॉट। सूखा लंबे समय तक बारिश न होने की स्थिति है जब कृषि और घरेलू उद्देश्यों के लिए पहले से ही पानी की भारी कमी होती है। भारत में कृषि काफ़ी हद तक मानसून पर निर्भर है। यदि वर्षा नहीं हुई तो फसलें नष्ट हो जाती हैं, ज़मीन सूख जाती है और बंजर हो जाती है। ऐसी भूमि पर फसलें नहीं उगाई जा सकती और भोजन की कमी हो जाती है, जिससे जीवों में कमी से होने वाली बीमारियाँ और कुपोषण होता है। ये बड़ी संख्या में लोगों और मवेशियों की भूखमरी और मौत का कारण भी बनता है।
भारत में राजस्थान और गुजरात दो ऐसे राज्य हैं जहां अक्सर सूखा पड़ता है। सावधानियां प्रिकॉशंस। सूखे से बचने के लिए हमें अधिक से अधिक पेड़ उगाने चाहिए और पानी की हर बूंद को बचाना चाहिए। पानी को संग्रहित करने के लिए जलाशयों का निर्माण और वर्षा जल संचयन महत्वपूर्ण तरीके हैं जिन्हें सूखे से निपटने के लिए अपनाया जाना चाहिए। चक्रवात साइक्लोन। चक्रवात एक उष्णकटिबंधीय तूफान है। ये तेज हवाएं आमतौर पर गोलाकार या अंडाकार रूप में चलती हैं। ये कम दबाव वाली प्रणालियों के कारण होता है जिनकी ओर हवा बहुत तेज गति से चलती है। एक चक्रवात अपने रास्ते में आने वाली सामग्रियों को सोख लेता है और उन्हें तेजी से नष्ट कर देता है, जिससे भारी विनाश होता है। ये घरों की छतें उड़ा देता है, पेड़ों और बिजली के खंभों को उखाड़ देता है, कारों, साइकिलों को उड़ा देता है और बसों और ट्रकों को पलट देता है। चक्रवात आमतौर पर तटीय क्षेत्रों में आते हैं। भारत का तटीय क्षेत्र चक्रवातों से ग्रस्त है। सबसे अधिक प्रभावित क्षेत्र ओडिशा, पश्चिम बंगाल, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु हैं। सावधानियां प्रिकॉशंस। तटीय क्षेत्रों के पास रहने वाले लोगों को हमेशा मौसम के पूर्वानुमान और चेतावनी प्रणालियों को सुनना चाहिए। उन्हें तुरंत क्षेत्र खाली कर देना चाहिए और सुरक्षित आश्रय में चले जाना चाहिए। उन्हें गैस और बिजली के उपकरण बंद कर देने चाहिए। सुरक्षित पेयजल और भोजन प्रचुर मात्रा में संग्रहित करें। यदि आप घर में हैं तो सबसे अच्छी रोकथाम है गिराना, ढकना और पकड़ना। दरवाजे और खिड़कियां कसकर बंद कर दें। आपदा प्रबंधन डिजास्टर मैनेजमेंट। जब भी कोई आपदा आती है तो लोगों को बचाने और क्षति को सीमित करने के लिए कुछ प्रयास करने पड़ते हैं। ये प्रयास व्यक्तियों, निजी संगठनों और सरकारी विभागों द्वारा किए जाते हैं। भारत में आपदा प्रबंधन टीमें भी हैं जो आपदा प्रभावित लोगों की मदद करती हैं। इसके अलावा सेना, वायुसेना, नौसेना और पुलिस भी प्रभावित लोगों की मदद करते हैं।